नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं सांत्वना आपके साथ। Bihar पब्लिक सर्विस कमीशन यानी कि बीपीएससी ने बड़ी अपडेट जारी कर दी है और ये बड़ी अपडेट बीपीएससी की होने वाली अड़सठवीं पीटी परीक्षा को लेकर है, जहां पर आयोग की तरफ से जानकारी सामने आई है कि बीपीएससी की अड़सठवीं पीटी परीक्षा में बड़े बदलाव किए जा रहे हैं। नेगेटिव मार्किंग को भी लेकर जो है वो बड़ी जानकारी सामने आई है। इतना ही नहीं, सेंटर्स पर जो रूल्स एंड रेगुलेशंस लागू किए जाते हैं उन नियमों में भी बदलाव होने जा रहा है। तो अब जो युवा बीपीएससी की तैयारी कर रहे हैं, अड़सठवीं बीपीएससी की प्रारंभिक परीक्षा जिन युवाओं को देनी है उनके लिए खासकर खबर है, ताकि वो सतर्क हो जाए, उनके पास पहले से जानकारी मुहैया हो कि आखिरकार बीपीएससी में कौन-कौन से बड़े बदलाव हो चुके हैं। क्या कुछ जानकारी बीपीएससी की तरफ से सामने निकल कर आ रही है, जानते हैं। दरअसल अड़सठवीं बीपीएससी प्रारंभिक परीक्षा के पैटर्न में बदलाव किए जा रहे हैं। वास्तुनिष्ठ प्रश्न पर तुक्का लगाना अभ्यर्थियों को महंगा पड़ सकता है। अड़सठवीं बीपीएससी प्रारंभिक परीक्षा से ही 150 प्रश्न के लिए 200 अंक होंगे। इसमें 50 कठिन प्रश्नों पर 100 अंक होंगे, जबकि अन्य 100 प्रश्न के लिए 100 अंक होंगे। स्टार लगे 50 प्रश्न के उत्तर देने में गलती हुई तो नेगेटिव मार्किंग की जाएगी। एक प्रश्न के गलत उत्तर के लिए शून्य दशमलव दो पाँच प्रतिशत या शून्य दशमलव पाँच शून्य प्रतिशत अंक कटेंगे। अभी तय होना बाकी है। बीपीएससी के अध्यक्ष अतुल प्रसाद ने गुरुवार को ये जानकारी दी है। उन्होंने बताया कि बीपीएससी की आगामी परीक्षा के लिए कई बदलाव किए जा रहे हैं ताकि पूरी पद्धति को और अधिक फुल प्रूफ बनाया जा सके। अड़तीस पदों के लिए प्रोजेक्ट मैनेजर पद के लिए होने वाली मुख्य लिखित परीक्षा के लिए प्रश्न पत्र परीक्षा केंद्रों पर अभ्यर्थियों के सामने ही प्रिंट कर दी जाएगी। इस परीक्षा के लिए patna में दो सेंटर पर 880 अभ्यर्थी शामिल होंगे। प्रश्न पत्र के अलग-अलग सेट में से रैंडम तरीके से पेन ड्राइव में लेकर सीधे परीक्षा केंद्रों पर ही प्रिंट कर दिया जाएगा। प्रिंटर बीपीएससी उपलब्ध कराएगी। प्रिंटिंग में यदि 15 मिनट या आधा घंटा देरी होती है तो अभ्यर्थियों को भरपाई के लिए इतना अतिरिक्त समय दिया जाएगा। अध्यक्ष ने बताया कि परीक्षा केंद्र पर ही प्रश्न पत्र प्रिंट कर देने का नया प्रयोग सफल रहा तो आगे भी इसे जारी किया जाएगा। गौरतलब है कि अभी लिखित मुख्य परीक्षा में अभ्यर्थियों को सामान्य अध्ययन और अन्य विषयों के उत्तर देने के लिए या तो हिंदी या अंग्रेजी का ऑप्शन होता है। इसमें भी बदलाव किए जा रहे हैं। कोई अभ्यर्थी चाहे तो तकनीकी सहित अन्य विषय अंग्रेजी माध्यम से देना चाहे तो सामान्य अध्ययन हिंदी माध्यम से तो इसकी छूट होगी। भाषा विषय को छोड़कर यह सुविधा होगी। परीक्षा केंद्र पर संबंधित विषय के कॉलम में ही परीक्षा का माध्यम चुनने का अभ्यर्थियों को ऑप्शन दिया जाएगा। अध्यक्ष के अनुसार अभ्यर्थी लगातार इस तरह की मांग कर रहे थे। एक और बदलाव की तैयारी चल रही है।
अध्यक्ष के अनुसार स्केलिंग सिस्टम से मार्किंग के ऑप्शन होंगे। आयोग अभ्यर्थियों के सुझाव के आधार पर ही इसे लागू करेगा। स्केलिंग सिस्टम के लाभ और नुकसान की जानकारी दी जाएगी। बताते चले कि नई व्यवस्था से अभ्यर्थियों को लाभ मिलेगा। तुक्का लगाने की जगह कॉन्फिडेंस से जवाब देने वाले अभ्यर्थियों जो है वो प्रोत्साहित होंगे। रिजल्ट में तेज अभ्यर्थी को मौका मिल सकेगा। आयोग के अध्यक्ष के अनुसार वर्तमान स्थिति में एक लाने वाले कई स्टूडेंट्स रहते हैं। वस्तुनिष्ठ तरह की सभी परीक्षाओं के लिए इस तरह की व्यवस्था होगी। बीपीएससी संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा में पाँच से छह लाख अभ्यर्थी आवेदन देते हैं। सड़सठवीं पीटी में छह दशमलव शून्य दो लाख ने आवेदन दिया था। बताते चले कि अभ्यर्थी आयोग के वेबसाइट पर अपना उत्तर पुस्तिका के अंक देख सकेंगे। मुख्य परीक्षा की कॉपी भी स्कैन कर डाल दी जाएगी ताकि आरटीआई से अंक संबंधी जानकारी मांगने की मजबूरी ना हो। पहली बार प्रारंभिक परीक्षा के बाद एक बार अभ्यर्थियों को ऐच्छिक विषय बदलने का मौका दिया जाएगा। ऑनलाइन आवेदन के बाद हार्ड कॉपी में आवेदन भेजने की अभ्यर्थियों को जरूरत को समाप्त कर दिया गया है। हर परीक्षा केंद्र के लिए यूनिक कोड प्रश्न पत्र की पहचान हो जाएगी कि किस केंद्र का है। तो ये बड़े अपडेट बीपीएससी की तरफ से सामने आई है, जहां पर अड़सठवीं प्रारंभिक परीक्षा को लेकर कई बड़े बदलाव किए गए हैं। सेंटर्स पर जो है कई तरह के बदलाव किए जा रहे हैं। अब प्रश्न पत्र को पेन ड्राइव में लाया जाएगा, जिसे सेंटर पर ही प्रिंट कर दिया जाएगा और ये प्रिंटिंग मशीन बीपीएससी उपलब्ध कराएगी। अगर प्रिंटिंग में थोड़ा समय ज़्यादा लगता है तो उस हिसाब से अभ्यर्थियों को अतिरिक्त समय भी मुहैया कराया जाएगा। तो बीपीएससी लगातार टेस्ट कर रही है और अगर ये सारे टेस्ट सफल होते हैं तो इसे आगे भी लागू कर दिया जाएगा। इतना ही नहीं, नेगेटिव मार्किंग को लेकर भी बीपीएससी ने बड़ा बदलाव किया है, बड़ी अपडेट जारी की है, जो जानकारी हमने आप तक पहुंचाई है। तो फिलहाल के लिए इस अपडेट में इतना ही है। कई अपडेट्स के लिए हमारे साथ बनी रही News4Nation में। नमस्कार।